तो Canada की एक्चुअली लंका लग गई है।
तरह से Canada का पूरा प्राइवेट कॉलेज सिस्टम इन अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के पैसे पर ही निर्भर है।
से ज्यादा जो स्टूडेंट्स हैं वो भारत से आते हैं।
और अगर भारत से वहां छात्र जाना बंद कर दे तो यह पूरे सिस्टम जो है ये दिक्कत में आ।
आपको एक बात पता है, वो स्टूडेंट 86% गिर गए।
इंडिया और इसराइल अमेरिका ये ज़ाहिरी तौर पे हमारे साथ है, अच्छा। मगर ये हमारे अगेंस्ट काम कर रहे हैं।
Canada में भारतीय छात्रों का प्रदर्शन हुआ है।
चीमा साहब ट्रेंड है, कल एक मैं प्रोग्राम पता देखा है कि स्टूडेंट इस वक्त जो है वो बाहर उन्होंने एप्लीकेशन देनी छोड़ दी है।
हाँ, सौ आते थे वहां पे सिर्फ चौदह आ रहे हैं। इतना झटका इनको पड़ा है Canada को, क्योंकि भारतीय स्टूडेंट्स ने जाने से मना कर दिया। और
हर पाकिस्तानी की जुबान में यही है, बलोचिस्तान से इंडिया का जासूस पकड़ लिया, इंटरनेशनल कोर्ट में उसे सजा दिलवा के पूरी दुनिया को बता दे।
फिर जो चौदह भी जा रहे हैं, मैं आपको एक बात बता दूं, जो चौदह भी जा रहे हैं, Canada is not worth it, don't go to Canada.
Historically, Canada has been a popular destination for Indian students, but things seem to be changing now. There has been a surprising 86% drop in study permits.
पहले इंडिया ने ये जो चार दफ़ा हमारी जंगें हुई हैं उनमें हमने अटैक किया, पहले हमने शुरू किया, उन्होंने किया?
उन्होंने किया, हम तो नहीं करते।
जाना उनको नहीं जाना चाहिए। भारत के अंदर अपॉर्चुनिटीज भी हैं, अच्छी यूनिवर्सिटी है, तेरह सौ यूनिवर्सिटी है वहां पे।
सबसे पहले तो जी हमारा इस्लाम है, मज़हब है पहले, उसके बाद हमारी कंट्री है।
नहीं जी, मज़हब हमारा पहले, पाकिस्तान बाद में है।
आप मत जाओ वहां पे पढ़ने के लिए, आपके ऊपर अटैक होगा। मैं बार बार, आपके माँ बाप हैं, मैं उनसे हाथ जोड़ के विनती, आप तो बच्चे हो। मिलर का यह कहना है कि भाई जो स्टूडेंट्स आ रहे थे, जो स्टूडेंट्स आ रहे थे Canada में, और जो स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए इंडिया से आ रहे थे, जो कि Canada के लिए एक बहुत अरबों डॉलर का गेम है दोस्तों, हर साल का अरबों अरबों डॉलर ये फॉरेन स्टूडेंट्स से कमाते हैं, और सबसे ज्यादा जो स्टूडेंट्स हैं वो भारत से आते हैं। आपको एक बात पता है, वो स्टूडेंट 86% गिर गए, वो स्टूडेंट 86% गिर गए, यानी कि 100 में अगर 100 स्टूडेंट आते थे, अब सिर्फ 14 आ रहे हैं। जहां 100 आते थे वहां पे सिर्फ 14 आ रहे हैं। इतना झटका इनको पड़ा है Canada को, क्योंकि भारतीय स्टूडेंट्स ने जाने से मना कर दिया। और मैं फिर जो 14 भी जा रहे हैं, मैं आपको एक बात बता दूं, जो 14 भी जा रहे हैं, Canada is not worth it, don't go to Canada. आप मत जाओ वहां पे पढ़ने के लिए, आपके ऊपर अटैक होगा। मैं बार बार, आपके माँ बाप हैं, मैं उनसे हाथ जोड़ के विनती, आप तो बच्चे हो, मैं आपको कुछ नहीं कह रहा, आपके माँ बाप से हाथ जोड़ के मैं विनती कर रहा हूं कि आप अपने बेटे या बेटी को Canada मत भेजना। खालिस्तानी आपका बच्चा मार्केट में जा रहा है। आप मेरी बात का बुरा मत मानना, आप कहोगे कि मेजर साहब ऐसी बातें कर रहे हैं, लेकिन मेरा काम है आपको पहले से चेता देना, पहले से बता देना कि आप गलत रास्ते जा रहे हो। दुनिया भर में और हैं, आप अपने बच्चे को अमेरिका भेजो, आप अपने बच्चे को यूरोप भेजो, आप अपने भेजो बच्चे को ऑस्ट्रेलिया भेजो, न्यूजीलैंड भेजो, कहाँ कहाँ, सिंगापुर, दुबई, दुनिया भर की ग्लोबल यूनिवर्सिटीज पड़ी हैं। Canada क्यों भेजना है वहां पे बच्चे को, इस लालच में कि वहां पे सेटल डाउन हो जाएगा, वहां पे सिटीजनशिप मिल जाएगी, काम जिंदा रहेगा तो तो ठीक है ना।
जिंदा रहेगा। आपका बच्चा जा रहा है, पढ़ने के बाद बच्चा बाजार भी जाता है कुछ सामान लेने के लिए, ठीक है दोस्तों। ये आ, स्टोरी ये है कि आ, स्टडी परमिट 2023 में ये जहां पे एक लाख एक लाख आठ हजार नौ सौ चालीस थे, एक लाख आठ हजार नौ सौ चालीस थे, वो घट के हो गए हैं चौदह हजार नौ सौ दस, यानी कि छियासी परसेंट। जो मैं ड्रॉप की बात कर रहा था ना आपको, छियासी परसेंट ड्रॉप हो गया, छियासी परसेंट, ये वो छियासी परसेंट है। मैं फिर से आपको फिगर बताता हूं, आंकड़े बताता हूं कि आप लोगों को याद रहे। एक लाख आठ हजार नौ सौ चालीस थे, एक लाख आठ हजार नौ सौ चालीस थे, अब रह गए हैं चौदह हजार नौ सौ दस। अब ये इन्होंने बोला है, मार्क मिलर, जिसको मैंने Canadian minister for immigration refugees and citizenship ने बोला है कि ये फिगर अनलाइकली टू रिबाउंड है। ये ऐसा हो कि नीचे गिर के फिर दोबारा आ जाए, अभी ये अनलाइकली है Canada वाले भी मानते हैं। दूसरी चीज Canada में जो बहुत बड़ा इशू है, जो कि कैनेडियंस भी हल्ला कर रहे हैं, छाती पीट रहे हैं जिसके ऊपर, Canada बहुत महंगा हो गया है दोस्तों, और वहां पे एक बहुत जबरदस्त हाउसिंग क्राइसिस है, लोगों के पास घर नहीं है रहने के लिए। Canada में बड़ा सॉलिड हाउसिंग क्राइसिस है। और कैनेडियंस, मैंने बात करी थी आपसे 41-42 परसेंट, अब लेटेस्ट सर्वे आया, मैंने तो आपको तीन चार महीने पहले बताया था, आप जाके देख सकते हैं मेरा वीडियो। अब कहते हैं कि मोर देन 60 परसेंट कैनेडियंस है कि इमिग्रेशन को रोको, रोको इमिग्रेंट्स को यार, नहीं चाहिए, हाथ जोड़वा लो, नहीं चाहिए, जाओ प्लीज। मैं फिर से कैनेडियन सिटीजन्स को यह कह रहा हूं कि आपको इमिग्रेशन की या इमिग्रेंट की जरूरत है, लेकिन आप प्लीज चेक करके लाओ कौन से बंदे आ रहे हैं, कौन जिम्मेदार होगा, आप जिम्मेदार होंगे। जिम्मेदार आप जैसे माँ बाप होंगे जो छोटी सी लालच के लिए मौत के मुंह में अपने बेटे या बेटी को धकेल रहे हैं। मत भेजिए वहां पे Canada. साफ कह चुके हैं खालिस्तानी, हिंदूज गेट आउट, Canada छोड़ दो, साफ कह चुके हैं यार वो। और कितना और कितना कोई क्लियरली बोलेगा बताओ। गुरपतवंत सिंह पन्नू जो कि एक दहशतगर्द है, जो कि एक टेररिस्ट है, जो कि एक आतंकवादी है, उसने क्लियरली बोल तो दिया। और जो सिख माँ बाप है, मैं आपको भी बता दूं, आपका भी बच्चा सेफ नहीं है, क्योंकि खालिस्तानियों को कोई फर्क नहीं पड़ता हिंदू हो या सिख। क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं खालिस्तानीज, these are criminal people. ये खालिस्तान का एक फेक, एक फेक जिसको कहते हैं ना कि फॉल्स फसाड इस्तेमाल करके बीच में इलीगल इमिग्रेशन, ठीक है जी, illegal immigration, drugs, contract killing, ये सब इनकी रोजी रोटी के साथ।
सर इसमें ये है कि अल्लाह ताला का फरमान है कि मुसलमान जब तक एक रहेंगे ना, कोई भी काफिर इन्हें तोड़ नहीं सकता।
अच्छा, ठीक है।
और ये कुफार की साजिश है, अहले यहूद है और अमेरिका है जो हमें आपस में लड़ा रहा है।
तो हम पागल हैं या आप पागल हैं या ईरान पागल है, मतलब हम क्यों, let's suppose आप दो भाई हैं, मैं बाहर से आके कहूँ लड़ पड़ो तो आप लड़ पड़ेंगे?
नहीं नहीं, इसमें हम अपनी अकल भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
वो हमें लड़ाना चाह रहे हैं और हम लड़ रहे हैं। इस पर यह है कि इन्होंने हमें अंदरूनी तौर पर इतना खोखला कर दिया कि हम अपना रोज़ी रोटी कमाने के चक्कर में हम अपना सलाब भूल गए हैं।
ठीक हो गया। लेकिन ईरान ने, हम तो ये कहे, अभी पाकिस्तान में यही कंसेप्ट दिया जा रहा है कि भाई ईरान जो सा शायद इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर ने विजिट किया, उसके बाद जो सा ईरान ने अटैक कर दिया। ईरान वाले ये कह रहे हैं, या बल्कि अमेरिका ने ओपनली कहा कि हम जो सा वो पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ईरान का ये स्टांस है कि भाई पाकिस्तान में ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस, ऐसे लोग मौजूद हैं जो ईरान में जाके दहशतगर्दी करते हैं, जिसकी वजह से हमें अटैक करना पड़ा है।
नहीं, बेसिकली ये है कि जो इंडिया और इसराइल अमेरिका है, ये ज़ाहिरी तौर पे हमारे साथ है, मगर ये हमारे अगेंस्ट काम कर रहे हैं।
अच्छा।
जिस तरह सी पैक हमने बनाया, उस पर हम रन कर रहे थे, इन्होंने ईरान के साथ मिलके जो है चाबहार शुरू कर दी, हमें जो है वो अपना मुआशी तौर पे हमें कमज़ोर किया।
कमज़ोर या जो भी आप कहना, लेकिन यह है कि देखें जैसे हमने चाइना के साथ मिलके ग्वादर पोर्ट बनाया, उन्होंने इंडिया के साथ मिलके चाबहार बना दिया, इसमें गलत क्या? उन्होंने अपना काम किया, हमने अपना काम किया, इसमें गलत क्या है? लेट्स सपोज आप कोई बिजनेस करते हैं, साथ ये बिजनेस कर लेंगे तो ये आपके दुश्मन हो जाएंगे।
नहीं, वो दुश्मन नहीं हो जाएंगे, ये फंडिंग करते हैं इधर जो है ना हमारे इधर बलूचिस्तान के जो नौजवान हैं, जो कच्ची उम्र के हैं, जिन्हें नहीं इतना दीन का भी पता, दुनिया का भी नहीं पता, कच्चा ज़हन होता है उनकी तबलीग करते हैं।
आप शायद बी एल ए वगैरह का नाम
हाँ जी जी, इसी तरह वो फंडिंग करते हैं, उन्हें पैसे, जैसे आपने बलूचिस्तान में कुलभूषण को पकड़ा है, अभी देखिए हमारी आर्मी भी जो है इसमें ये कर रही है कि इतना अरसा हो गया, वो कुलभूषण का नाम तक नहीं है।
लेकिन वो हम कहते हम कहते हैं बलोचिस्तान से पकड़ा, लेकिन इंडिया वाले ये कहते हैं ईरान से पकड़ा। लेकिन एक मिनट के लिए ये मानते हैं कि भाई बलोचिस्तान से पकड़ा, हम सज़ा क्यों नहीं दिलवा पाते? हर पाकिस्तानी की ज़ुबान में यही है, बलोचिस्तान पकड़ लिया इंडिया का, बलोचिस्तान से इंडिया का जासूस पकड़ लिया। इंटरनेशनल कोर्ट में उसे सज़ा दिलवा के पूरी दुनिया को बता दें कि हाँ भाई।
नहीं भाई, नहीं।